CJI चंद्रचूड़ साहब की बेंच ने चुनाव आयोग को नोटिस थमा दिया है और सात दिन के अंदर जवाब देने को कहा है। मामला क्या था भाई साहब? ADR association for democratic reforms, जो एक गैर सरकारी संस्था है, एनजीओ है, उनकी तरफ से सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका लगाई गई थी कि चुनाव आयोग चुनाव संपन्न होने के 48 घंटे के भीतर सारे के सारे मतदान के आंकड़े अपनी वेबसाइट पर डिस्प्ले करें। आप सबको पता होगा कि पहले और दूसरे चरण के मतदान होने के बाद भी 48 घंटा का समय निकल गया, चुनाव आयोग ने फाइनल वोटर टर्नआउट के आंकड़े जारी नहीं किए थे। 30 अप्रैल को जारी किए गए और जब आंकड़े जारी किए गए तो 19 अप्रैल और 26 अप्रैल को जो मतदान शाम सात बजे तक हुआ था उसमें पाँच से साढ़े पाँच फीसदी तक मतदान प्रतिशत बढ़ा हुआ दिखाया गया। इसी बढ़ोतरी को देखते हुए तमाम विपक्षी गठबंधन के नेताओं ने सवाल उठाए। मल्लिकार्जुन खड़गे, तेजस्वी यादव से लेकर बड़े-बड़े चिंतकों ने सवाल उठाने शुरू कर दिए कि आखिरकार ऐसा क्या कारण है कि इतना डिले हो रहा है। कई जानकारों ने कहा कि इतिहास में आज तक ऐसा नहीं हुआ था, या तो 24 घंटे या ज़्यादा से ज़्यादा 48 घंटों में कितना वोटर टर्नआउट हुआ ये फाइनल आंकड़ा जारी कर दिया जाता है। तो भाई साहब, जब संदेह हुआ तो ट्रेंड करने लगा सोशल मीडिया के ऊपर। पहले जब ये 30 अप्रैल को ये आंकड़े पहले और दूसरे चरण के जारी नहीं किए गए थे, उससे पहले काफ़ी हल्ला सोशल मीडिया पर हो चुका था। देश की जनता ने और विपक्ष के लोगों ने आवाज़ उठानी शुरू कर दी थी और चुनाव आयोग से जवाब मांगा था कि अब तक आप ऐसा क्या कर रहे हैं जिसके चलते final voter turnout data delay हो रहा है। काफ़ी दबाव पड़ा तो 30 अप्रैल को ये आंकड़े जारी हुए और जैसे ही आंकड़े जारी हुए चारों तरफ जो लोग जिनको शंकाएं थी वो एकदम से शॉक्ड हो गए कि इतना वोटिंग परसेंटेज किस तरह से बढ़ गया, जवाब दीजिए चुनाव आयोग। 6 मई को विपक्षी नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक चिट्ठी इंडिया गठबंधन के लोगों को खुले तौर पर लिखी और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ आशंकाएं जताई। तो चुनाव आयोग की तरफ से जवाब आया डराने धमकाने के अंदाज में कि देखिए आप ये चीज़ें पब्लिकली इस तरीके से नहीं कह सकते और आपके द्वारा लगाए गए ये जो आरोप हैं और जो भी आशंकाएं हैं ये पूरी तरीके से इनकरेक्ट हैं, गलत हैं, लेकिन सही तरीके से जवाब नहीं दिया। वो असल क्वेश्चन इतना डिले क्यों हुआ इसका कोई जवाब नहीं मिला। अब ये मामला जब सुप्रीम कोर्ट में गया तो CJI साहब ने एडीआर के वकील प्रशांत भूषण से पूछा कि बताइए भाई मसला असल में क्या है, ये आप याचिका तो लेकर आए गए, हम इसकी सुनवाई तो कर रहे हैं, जवाब तो मांग लेंगे, पर मसला क्या है। तो मसला प्रशांत भूषण ने CJI चंद्रचूड़ साहब को बता दिया कि लोगों के मन में आशंकाएं हैं कि आज तक ऐसा नहीं हुआ तो अब की बार क्यों हुआ और इतना डिले किस लिए हुआ है, ये चुनाव आयोग बताए, ये वोटिंग परसेंटेज इतना कैसे बढ़ गया।
तो कहते हैं ना कि बीमारी की तो एक थी, डॉक्टर को दिखाने गए तो और भी कई बीमारी निकले। CJI चंद्रचूड़ साहब ने चुनाव आयोग को नोटिस तो जारी कर दिया कि ये जवाब तो आपको देना ही है। साथ में एडीआर की 2019 की एक याचिका और चल रही थी, उसकी सप्लीमेंट्री उन्होंने दिया कि फॉर्म 17 सी जो हर पार्टी के एजेंट को बूथ अफसर देता है, वो भी चुनाव आयोग की वेबसाइट पर स्कैन करके अपलोड किया जाए। तो इसका नोटिस भी लिखित में चुनाव आयोग से जवाब मांगा है कि क्यों आप सेवनटीन सी फॉर्म को अपलोड कर नहीं सकते, क्योंकि एक कापी तो चुनाव आयोग को भी जाती है ना, एक कापी कैंडिडेट के एजेंट को दे दी जाती है। तो अब ये काम भी चुनाव आयोग को करना होगा। चुनाव आयोग मेरे ख्याल से बिलबिला रहा होगा, बौखला रहा होगा। पिछले दिनों कितने बड़े बड़े घटनाक्रम हो गए मेरे भाई साहब। चुनाव आयोग को टैग किया जाता है कि मोदी जी नफरत फैला रहे हैं, नवनीत राणा धर्म के नाम पर वोट मांग रही है, पंद्रह सेकंड मांग रही है, हिंदू राष्ट्र का बोर्ड दिखा रही है, पंद्रह सेकंड जय श्री राम का नारा नहीं लगाने वालों को पाकिस्तान भेजने को कह रही है। गृह मंत्री अमित शाह मुसलमानों को लेकर भाषण दे रहे, तमाम भाजपाई जिनमें योगी जी भी शामिल हैं, कांग्रेस के मैनिफेस्टो को गोकशी से जोड़कर अपनी वोट बटोरने की कोशिश कर रहे हैं, पूरा माहौल गर्म करने की कोशिश है। लेकिन चुनाव आयोग जहां सोया हुआ है वो जगह नहीं मिल रही है। क्यों वो जवाब नहीं दे रहा है? लोगों के मन में आशंकाएं और गहरी होती जा रही हैं। तो जब बार बार शिकायत करने पर जो नॉर्म्स हैं उनका सरेआम उनको ठेंगा दिखाकर तोड़ा जा रहा है भाजपाइयों के द्वारा, तो देश की जनता में संदेह हो रहा है कि ये वोटर टर्नआउट के आंकड़े इतने दिनों बाद जारी किए जाते हैं तो इनमें कहीं ना कहीं कोई झोल तो नहीं होगा। अब सुप्रीम कोर्ट में लिखित में जवाब देना होगा एक्शन करने के लिए भी। प्रधानमंत्री मोदी ने नफरत परोसी, भाजपा के और नेता सरेआम धर्म जात प्रभु श्री राम के नाम पर वोट मांग रहे जो नियमों के खिलाफ है, इसका एक्शन कराने के लिए भी दिल्ली हाई कोर्ट में पेटिशन, सुप्रीम कोर्ट में पेटिशन दाखिल की गई। अब उसका भी जवाब मांगा जा रहा है। जहाँ चुनाव में गड़बड़ियाँ हो रही हैं, चुनाव आयोग से जवाब मांगा जा रहा है तो वो कुछ नहीं बोलता है। लेकिन दिल्ली हाई कोर्ट में महमूद प्राचा ने अप्रोच किया रामपुर कंस्टिट्यूंसी के लिए, तो दिल्ली हाई कोर्ट ने आदेश दिया चुनाव आयोग को कि 40-45 दिनों तक के लिए सीसीटीवी फुटेज और जितने भी कैमरा रिकॉर्डिंग हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग है, उनको रिजर्व करके रखा जाए 45 दिन बाद तक चुनाव डिक्लेयर होने के बाद। और अब ये सुप्रीम कोर्ट का डंडा। CJI चंद्रचूड़ साहब तो पहले ही चुनाव आयोग की जो मंशा थी इनके अधिकारियों की पहले ही भाप चुके हैं। चंडीगढ़ मेयर चुनाव में इन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा था कि ऐसे हम लोकतंत्र का हनन नहीं होने देंगे, और अनिल मसीह को पूरे देश के सामने बेनकाब किया था। इतिहास में पहला ऐसा मामला आया था जब किसी जज साहब ने, CJI साहब ने अपने कटघरे में किसी दोषी को खड़े करके देश की जनता को बताया था कि ऐसे हनन हुआ है चंडीगढ़ मेयर चुनाव में। बैलेट पेपर के ऊपर भाई साहब टिक मार रहा था, बात को घुमा रहा था। लेकिन अब उसी अनिल मसीह ने लिखित में माफ़ी मांगी है कि हमसे गलती हो गई थी। असल चाल चरित्र चेहरा भाजपा किस तरीके से चुनाव आयोग अधिकारियों पर तथाकथित रूप से दबाव बनाकर करती है, वो आप सबके सामने इसी सुप्रीम कोर्ट ने दिखाया, इसी सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड दिखाया, इसी सुप्रीम कोर्ट ने दिखाया कि जो ये खबरों को दबाने के लिए, स्वतंत्र पत्रकारों के हकों को मारने के लिए नया सूचना बिल लेकर आना चाहती थी, उसको सेट असाइड किया। इसी चंद्रचूड़ साहब ने दिखाया कि इलेक्शन कमीशन में मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति में एक CJI को डाला जाए तो ये संस्था निष्पक्ष हो सकती है, लेकिन भाजपाइयों के द्वारा किए गए कर्मकांड और इनकी चाल चरित्र चेहरा से हर बार साबित हुआ कि ये कितने लोकतंत्र हितैषी हैं। अब क्या करोगे? डाटा क्यों नहीं दिया ये आपको बताना होगा चुनाव आयोग, देश की जनताओं की शंका दूर करनी होगी। और साथ ही साथ फॉर्म 17 सी अपलोड आप क्यों नहीं कर सकते, देश की जनता को क्यों नहीं दिखा सकते कि कंस्टिट्यूंसी, लोकसभा कंस्टिट्यूंसी वाइज, विधानसभा कंस्टिट्यूंसी वाइज और फाइनल वोटर टर्नआउट डाटा। और यहाँ तक ये भी तो आरोप लग रहा है, मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने बताया है कि इलेक्ट्रोल लिस्ट तक जारी नहीं की जा रही है, लेटेस्ट अपडेटेड है, सार्वजनिक रूप से डाटा जो पहले उपलब्ध होते थे वो नहीं उपलब्ध हो पा रहे हैं, काफ़ी डिले उनमें हो रहा है, कुछ तो है ही नहीं डाटा। तो संदेह के घेरा बहुत बड़ा है, आप भी कमेंट करके पूछते हैं तो आपके डाउट शायद CJI चंद्रचूड़ साहब आप डिक्लेयर कर दें, क्लियर कर दें, क्योंकि तारीख उन्होंने फिर से दे दी है कि 24 मई को हम इस मामले के ऊपर सुनवाई करेंगे। तब तक भाई साहब चुनाव आयोग आप हमें जवाब दीजिए। सुप्रीम कोर्ट की तो देखिए सराहना करनी चाहिए, क्योंकि इस तरह के मसले आते हैं तो पहले ऐसे वाक्य देखने को मिलते थे कि सालों साल मैटर कोर्ट में चलता रहता था, उसके बाद फाइनल रिजल्ट निकल कर आता था। इस मैटर को सुना गया पहली वाली पीठ के द्वारा कि वीवीपैट की 100% काउंटिंग की जाए। उसमें कहा गया कि देखिए किसी भी कैंडिडेट को अगर डाउट है तो वो क्वेश्चन रेज कर सकता है, ईवीएम की जांच कराई जाएगी, एक जांच का रास्ता खुला। और अब सुप्रीम कोर्ट ने CJI चंद्रचूड़ साहब ने जवाब मांग लिया है कि ये ढसोकलेबाजी किस लिए चल रही है। और फॉर्म 17 सी आ जाएगा ना, जो कैंडिडेट को दिया जाता है, कैंडिडेट के एजेंट को दिया जाता है, उसकी कॉपी जब अपलोड हो जाएगी तो बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। ये सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक। एडीआर की प्रशंसा करनी चाहिए, प्रशांत भूषण की प्रशंसा करनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट की सराहना की जानी चाहिए कि किसी देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए जी तोड़ मेहनत ये लोग कर रहे हैं। देश की जनता आराम से अपने घर में बैठी हुई है, चीज़ों को वॉच कर रही है, उनको पता है इस देश में लोकतंत्र और संविधान कितना बचा है, लेकिन उनके हाथ में पावर तो नहीं है ना। उनके मन की आशंकाएं जो हैं उनको सुप्रीम कोर्ट आज धीरे धीरे दूर कर रहा है। तो उस देश की जनता का भी कर्तव्य बनता है कि माननीय उच्चतम न्यायालय का, उच्च न्यायालय का वो स्वागत करें, इनकी सराहना करें और देश की जनता को सड़क पर आकर अपना हक मनवाने से पहले उसी काम को सुप्रीम कोर्ट कर रहा है, तो थोड़ा आदर तो बनता ही है। अब चुनाव आयोग क्या करेगा? <laughs> करना पड़ेगा इनको। सेवनटीन सी भी अपलोड करना पड़ेगा और ये भी बताना पड़ेगा कि तीस अप्रैल तक क्यों सो रहे थे, क्यों वोटिंग परसेंटेज का डाटा बढ़ गया, सारे कारण बताने पड़ेंगे भाई। सीसीटीवी भी रिजर्व करवा लिया है तो कुछ खेला करोगे तो उसमें कुछ ना कुछ तो, अगर मान लीजिए एक उदाहरण के तौर पर लगा लीजिए, कुछ मन में गलत अगर इलेक्शन कमीशन के किसी अधिकारी के या भाजपा के दबाव में आता है तो थोड़ा भय तो बनेगा ना कि सुप्रीम कोर्ट में मैटर लिस्टेड है, कहीं अनिल मसीह वाली कहानी होगी तो भाई साहब लंबा नप जाओगे। तो अधिकारी तो बहुत चतुर होते हैं ना, अपनी जान बचाने के लिए थोड़ी ना वो अपने आप को बीजेपी की कुर्सी बचाने के लिए कुछ ज़्यादा ही खतरे में डालेंगे, कुछ ना कुछ तो बचाव अपना करेंगे ना। तो पारदर्शिता होनी चाहिए, वो पारदर्शिता आपके सामने जल्द ही होगी। CJI चंद्रचूड़ साहब ने एक्शन ले लिया है, चुनाव आयोग से एक हफ्ते के अंदर जवाब मांगा है कि क्यों सारे डाटा चुनाव आयोग की वेबसाइट पर नहीं आए अड़तालीस घंटे के अंदर।